सब्सक्राइब कीजिए ग्रह सुनाली यूट्यूब चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर सारे लेटिस्ट यूसफूल अपडेट सबसे पहले जानने के लिए और यह बिलकुल फ्री है तो माई यूट्यूब चैनल ग्रह सुनाली दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि किस प्रकार आप देसीगी के इस्तेमाल से किवल 15 दिनों में अपने रफ और अन्मैनेजबल बालों को लंबावा चमकदार बना सकते हैं देसीगी खाने में जितना टेस्टी लगता है उतना ही यह हमारी बॉड़ी के लिए भी फायदेमन होता है परन्तु क्या यह आप जानते हैं कि यह बालों के लिए भी कई तरह से फायदेमन साबित हो सकता है यह आपको थोड़ा सा अस्चरिजनक लगे लेकिन आरवेड ने यह बात सिद्ध की है कि बालों में देसीगी का सही तरीके से इस्तमाल करने से बालों में चमक और ग्रोथ बहुत जल्दी होती है साथ ही काफ़ी टाइम तक यह आपके बालों की सुन्दरता को भी बरकरार रखता है देसीगी बालों में डेंडरफ की प्राबलम को दूर करता है अगर आपके बालों में डेंड रफ है तो आप अपने बालों के सकल्प में देसी की और बदाम का तेल इन दोनों को mix करके इसकी अपने सकल्प में मसाज कीजिए ऐसा करने से आपको रूसी से छटकारा मिलेगा इसके साथ ही सकल्प पे होने वाली dry skin और dryness भी बहुत जल्दी दूर होगी और यदि आपको split end की problem है तो देसी की से सकल्प पर मसाज करने से यह problem भी बहुत आसानी से दूर हो जाएगी यह हमारे बालों को भरपूर पोर्शन देता है और यह बालों के लिए बेहत पाइदे मन होता है इसके लावा यदि आपके बालों की ग्रोथ बहुत कम है तो आप अपने बालों में देसीगी से रेगुलर मालिश कीजिए इसके लावा आप देसीगी में आवला और ओनिन जूस भी मिला सकती है इस ट्रेमेडी को 15 दिन में कम से कम एक बार जरूर इस्तमाल करना चाहिए ऐसा करने से आपके बाल सुन्दर होने के साथ साथ लंबे वा घने भी जरूर बनेंगे लंबे बालों के साथ साथ देसीगी आपके बालों को स्ट्रेट भी बनाता है देसीगी के इस्तमाल से आप अपने उल्जे हुए बालों को बहुत आसानी से सुलशा सकते हैं इसके लिए आपको देसीगी में थोड़ा सा olive oil मिलाकर इससे अपने scalp में massage करनी होगी ऐसा करने से आपके उलजे हुए बाल बहुत जल्दी सुलच जाएंगे और वे silky, soft और smooth बनेंगे देसीगी आपके बालों में natural shine को भी बढ़ाने का काम करता है बालों के natural shine को बढ़ाने के लिए देसीगी को हलका सा गुनगुना करके इसे अपने बालों में 5-7 मिनट के लिए हलके हाथों से massage कीजी और इसके बाद अपने बालों में एक निवू का रस्ट लगा कर आदे गहंटे के लिए छोड़ दे और आदे गहंटे के बाद अपने बालों को किसी mild shampoo से थो करके साम कर लें ऐसा करने से कुछी दिनों में आपके बालों की खोई होई चमक फिर से लौट आएगी और आपके बाल पहले से ज़्यादा लंबे घनेवा मजबूत बनेंगे तो दोस्तों मुझे उमीद है यह जानकारी आपको पसंद आई होगी और पसंद आने पर इस वीडियो को लाइक जरूर कीजीगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि यह जानकारी आपको कैसी लगी और ग्रह सुनाली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा एक नई और बहुत अच्छे सी जानकारी के साथ मैं आपके सामने फरसे हाजिर होंगे धन्यवाद